नमस्ते friends, Mrs homemaker with new ideas में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बिल्कुल नए तरह की अचारीबैंगन की रेसिपी लेकर आई हूँ। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हमने बैंगन को मोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब उसे मैरिनेट करेंगे, जिसके लिए मैंने एक चम्मच चीनी, थोड़ा सा नमक और हल्दी डालकर अच्छी तरह मिक्स करके 10 मिनट के लिए रख लिया है। अब हम एक ड्राई मसाला तैयार करेंगे। कढ़ाई में एक चम्मच धनिया, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा, दो तीन सूखी लाल मिर्च और बहुत थोड़ा सा हम मेथी दाना लेंगे। साथ ही साथ हम एक मुट्ठी मूंगफली डाल देंगे। इसे लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। अच्छी तरह रोस्ट करने के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर दें और थोड़ा सा kasuri methi डाल दें। इस मसाले को ठंडा होने दें। उसके बाद इसे हम पाउडर बना लेंगे। अब इसे भी हम साइड में रख कर कुछ तैयारी करते हैं। थोड़ा सा हींग, पचफोरन, सूखी लाल मिर्च ली है। साथ ही साथ अदरक का पेस्ट और दो तीन हरी मिर्च ली है और एक कप दही को अच्छी तरह फेंट कर उसमें हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब उसी कढ़ाई में तेल को हाई फ्लेम पे गर्म करने के बाद बैंगन डाल देंगे और अच्छी तरह लाल होने तक फ्राई कर लेंगे। ये अच्छी तरह पक जाना चाहिए इस समय फ्रेंड्स। उसके बाद उसे निकालने के बाद उसी तेल में हम फ़ोरन डाल देंगे और साथ ही साथ अदरक का पेस्ट और हरी मिर्च डाल देंगे। थोड़ा सा कच्चापन खत्म होने के बाद इसमें हम दही का मिश्रण डाल देंगे। ध्यान रखें फ्लेम को इस समय लो कर लेना है। साथ ही दही वाली कटोरी में थोड़ा पानी डालकर हम डाल देंगे और उसे लो फ्लेम पे अच्छी तरह भूनेंगे। लो फ्लेम पे ही भुनना है, नहीं तो दही फट जाएगा। साथ ही साथ हम दो से तीन चम्मच बेसन डाल देंगे, इसे भी इसके साथ भूनना है। अच्छी तरह बेसन भून जाने के बाद इसमें हम स्वाद अनुसार नमक और साथ ही साथ एक चम्मच चीनी डाल देंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लें, यानी जब तक कि तेल मसाला छोड़ने ना लगे तब तक हमें इसे भून लेना है। अब हमने जो मसाला ड्राई रोस्ट किया था फ्रेंड्स, उसे भी इसमें हम डाल देंगे और साथ ही साथ आधे गिलास के करीब पानी डाल देंगे। इसे भी मिक्स करके भून लेंगे। हमने मसाले को रोस्ट किया था, इसलिए इसे ज़्यादा भूनने की आवश्यकता नहीं है। अब फ्राई किए हुए बैंगन ऐड कर देंगे और हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे और ढककर एक मिनट तक पकाएंगे। देखिए अच्छी तरह पक चुके हैं, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसमें हम आमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला ऐड कर देंगे और अच्छी तरह मिक्स करने के बाद ढककर फिर एक मिनट तक पका लेंगे। तैयार है हमारा अचारीबैंगन। इसमें हमें कोई पानी डालने की आवश्यकता नहीं है, ये इसी तरह गाढ़ी ग्रेवी वाली होती है। आप इसे चावल के साथ या फिर रोटी पूरी पराठे के साथ इंजॉय कर सकते हैं। गरम गरम सर्व करिए फ्रेंड्स, अचारीबैंगन तैयार है। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।